Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. And in the series of Super 5, today we are with you with a new topic. Okay, we have already discussed number system. जो भी मैं टॉपिक्स रिवाइज कर रही हूँ यहाँ पे एक बार दोबारा ध्यान से सभी सुनेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम वन बाय वन करके डिस्कस कर रहे हैं। पहले हमने डिस्कस किया number system. Okay, I hope सभी ने अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन एवरेज, उसके बाद में हमने डिस्कस किया percentage, and now we are starting the topic ratio and proportion. Ratio and proportion जिन्होंने पिछले वीडियोस नहीं चेक किए हैं, SUPER 5 SERIES को आप ज्वाइन कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक अवेलेबल है। ओके, जिनको pdf चाहिए होती है लेक्चर्स की, काफ़ी स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मैडम pdf भी चाहिए हमें साथ में, तो उसके लिए आप वार्म अप को ज्वाइन कर सकते हो। Okay, that is totally free, कोई इसके चार्जेस नहीं है, आप वहाँ से उसको ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो वहाँ पे आपको लेक्चर के साथ में pdf अवेलेबल हो जाएगी क्लास की। तो let us start with ratio and proportion. कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों के साथ में यहाँ पे डिस्कस करूंगी, जैसे जैसे क्वेश्चंस हमें एग्जाम में मिलते हैं। ओके, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे। फर्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है क्वेश्चन? Seats of mathematics, physics, biology in a school are in ratio 5 ratio 7 ratio 8. First thing कि जब भी आपके पास में वैल्यूज रेशियो में गिवन है, in that case keep in your mind this is not the actual value, this is relative value. Actual value नहीं है, ये रिलेटिव वैल्यू है। And we to get the actual value we multiply all the values with same constant. कोई भी एक नंबर है उसके साथ में जब आप उसको मल्टीप्लाई करते हो तो आपको एक्चुअल वैल्यू मिलती है। ओके, तो अगर हमारे पास उस कांस्टेंट की वैल्यू आ जाती है तो हम एक्चुअल वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। डन। अब बात आ रही है, there is a proposal to increase these seats by 40%, 50% and 75%। Last class में भी मैंने आपको बताया कि जो परसेंटेज है एक ऐसा टॉपिक है, अभी आज भी कह रही हूँ मैं कि परसेंटेज अच्छे से कर लेना है, क्योंकि परसेंटेज का कंसेप्ट बाकी में भी आ जाता है। अब यहाँ पे है तो क्वेश्चन रेशियो का, बट साथ में क्या आ गया है, परसेंटेज भी बीच में आ गया है। ओके, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि सीट्स इंक्रीज हो गई है 40%, 50% एंड 75% से। What will be the ratio of increased seats? कह रहा है इंक्रीज्ड सीट जो है उनकी रेशियो क्या रहेगी। अब यहाँ पे क्वेश्चन को देख के आपने एनालाइज करना है कि मुझे एक्चुअल वैल्यू चाहिए या मुझे रिलेटिव वैल्यू चाहिए। तो अब यहाँ पे देखो ये रिलेटिव वैल्यू गिवन है और फाइनली मुझे जो आंसर है वो भी रिलेटिव वैल्यू में ही चाहिए। इसके लिए दैट मीन्स व्हाट कि मुझे यहाँ पे कांस्टेंट को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, कोई भी कांस्टेंट ऐड करने की जरूरत नहीं है। ओके, तो अब यहाँ पे देखते हैं सीट्स क्या है अपने पास, mathematics, physics and biology. Ratio क्या गिवन है आपके पास, 5, 7 and 8। This is the ratio given.
साथ में उसने क्या कहा है, इंक्रीमेंट हो गया किससे, 40%। अब हमेशा ध्यान रखो कोई भी वैल्यू खुद में सेल्फ में क्या होती है, 100% है, दिस इज 100%। ओके, अब यहाँ पे ये वैल्यू क्या है, 100%। अगर मैं एक्चुअल भी कंसिडर करना चाहूँ तो यहाँ पे इसके साथ में आप ये ले सकते हो कि एक्चुअल वैल्यू क्या है मेरे पास में, this is five K, seven K and eight K. There is no need to write out K, जरूरी नहीं है यहाँ पे, बट अगर कोई कंफ्यूजन लगती है तो आप लिख सकते हो, ठीक है। This is the actual value. अब उसने क्या कहा है कि 40% इंक्रीज हो गई है, इंक्रीज हो गई दैट मीन्स कितना हो गया, 140%, ठीक है। सेकंड में क्या कह रहा है, 50% इंक्रीज हो गया, दैट मीन्स कि कितना हो गया, 150%। और थर्ड में क्या कह रहा है, 75% इंक्रीज हो गया, दैट मीन्स कि कितना हो गया, 175%। सिंपल, सॉल्व करेंगे, कैंसिल आउट, तभी मैंने कहा था इसकी जरूरत नहीं है, फाइनली कैंसिल आउट। ओके, उसके बाद में देखो कोई और भी वैल्यूज यहाँ पे अपने पास में कैंसिल आउट हो रही है, करो उसको। अब यहाँ पे हम देखें तो ये अपने पास में 5 से सारी की सारी वैल्यूज कैंसिल आउट हो रही है, 5 से कैंसिल आउट कर दो, 5 से, ये हो गया 30। ओके, उसके बाद देखो 7 से वैल्यू सारी कैंसिल आउट हो रही है यहाँ पे, दिस इज 20, ये 7 यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया अपने पास में 5। ओके, अगेन वैल्यूज 5 से कैंसिल आउट हो रही है, देखो 20, अब वैल्यूज 2 से कैंसिल आउट हो रही है, 2 3 एंड 4। फाइनली वैल्यूज क्या बनी हमारे पास में, 2 ratio, अ, 3 रेशियो, तो आंसर क्या आ गया आपके पास, 2 ratio 3 ratio 4। बताओ कुछ डिफिकल्टी? सिंपल था, अगर हमारा कंसेप्ट क्लियर है बिल्कुल सिंपल है। दूसरा, अगर हमारा परसेंटेज के अंदर ये जैसे कैलकुलेशन में काफ़ी ज़्यादा आपको कट आउट करना पड़ा ना, अगर हमें वैल्यूज पता है तो आप इसको डायरेक्टली नहीं कर सकते थे। देखो 40%, 40%, 20% क्या होता है, 20% 1 by five, 40% 2 by five, 2 by five, that means कि अगर आफ्टर इंक्रीमेंट अगर मैं देखूँ तो कितना हो गया, सेवन बाई फाइव, तो इसकी जगह पे मैं सीधा क्या लिख देती, सेवन बाई फाइव, ईजी हो जाता, इतनी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ती, सीधा सेवन बाई फाइव आप राइट डाउन कर सकते थे after calculation in mind. Same way यहाँ पे कितना, 75%, 75%, 25% कितना होता है, one by four, seventy five percent three by four, okay, seven by four हो जाता, सिंपल। तो इस तरह से अगर हम करते तो आपका ज़्यादा इजी हो जाता है। तो percentage to fraction, fraction to percentage, जो यहाँ पे परसेंटेज है, परसेंटेज में डिटेल में मैंने कराया है, ओके, माइक्रो वर्सेस के थ्रू वहाँ पे आप ले सकते हो अगर किसी को ज़रूरत हो तो।
नेक्स्ट देखिए, yes, next question, the sum of three numbers is 98, sum of three numbers is 98. If the ratio of first second is 1 2 ratio 3 and second and third is 5 ratio 8, then the second number is. हमेशा ध्यान रखिए जब भी आपके पास में इस तरह से ratio गिवन है then you have to find out the collective ratio. Okay, collective ratio कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे करेंगे? देखो फर्स्ट और सेकंड की ratio यहाँ पे आपके पास में गिवन है, फर्स्ट और सेकंड की ratio यहाँ पे आपके पास गिवन है। Let us say these are three numbers A B C. Okay, first second is A B 2 ratio 3 and second and third 5 ratio 8। अब कलेक्टिव कैसे फाइंड आउट करोगे? देखो तो इसके साथ मल्टीप्लाई करना है आपने, then multiply this one and multiply by this one. Okay, कितना आ गया आपके पास? 10, 15 and 24. Okay, this is the ratio, this is the final ratio A B C. अब हमारी इकट्ठी ratio आ गई। मेनली करना क्या होता है कि जो हमारे पास कॉमन वैल्यू है उसको हमने इक्वल बनाना है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो अगर मैं इस पूरी वैल्यू को 5 के साथ मल्टीप्लाई करती हूँ तो ये भी 15 बन जाएगा, इसको 3 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो 15 बन जाएगा। ओके, उसके बाद में हम उसको कॉमन यूज कर सकते हैं। तो आपको ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली क्या करोगे, यस ऐसे ए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, देन ऐसे मल्टीप्लाई करना है, ऐसे मल्टीप्लाई करना है। डन, कितना आ गया? 10 ratio 15 ratio 24। Now the next thing is कि sum of three numbers is given 98। हमें क्या फाइंड आउट करना है? Second number. सेकंड नंबर कैसे फाइंड आउट करोगे? Here the second is 15। Sum total कितना बन गया आपके पास में? ये हो गया आपके पास में 4 और 5 9, 49, this is 98, this is equal to 30। Answer will be 30। क्या किया हमने? दिस डिवाइडेड बाय सभी का सम मल्टीप्लाई बाय जो भी आपके पास में टोटल वैल्यू गिवन। ओके, नेक्स्ट देखिए, yes, next question is on the screen. क्या है यहाँ पे? Yes, this is the question. In a bag, in a bag there are coins. एक डिनोमिनेशन पे काफी क्वेश्चंस आते हैं सी सेट के अंदर, कॉइन्स, रुपीज, है ना, इस तरह से क्वेश्चंस काफी ज्यादा आ जाते हैं एग्जाम के अंदर। क्या है? In a bag there are coins 25 पैसे, 10 पैसे एंड 5 पैसे in ratio 1 ratio 2 ratio 3। Yes, 25 पैसे, टेन पैसे एंड फाइव पैसे, वन ratio two ratio three के अंदर गिवन है। If there is total thirty rupees in all, how many five पैसे कॉइन इज देयर? कह रहा फाइव पैसे के कितने कॉइन्स हैं? यस, गुड क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे बात आ रही है रुपए की, रुपए की। अब थोड़ा सा आपने माइंड में कैलकुलेशन करनी कि एक रुपए, एक रुपए कैसे बनेगा। अब यहाँ पे जो ratio गिवन है वो किसके गिवन है आपके पास में, कॉइन्स के गिवन है। This is not the actual value. अभी भी मैंने आपको बताया to find out the actual value हमें क्या करना होता है, किसी कांस्टेंट के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे। And we know don't know about the constant, तो हमने क्या किया, इसको कंसिडर कर लिया के। ठीक है, हमारे पास में टू के कॉइन्स है टेन पैसे के और थ्री के कॉइन्स है मेरे पास में फाइव पैसे के, फाइव पैसे के। अब हम बात करते हैं रुपीज की। अब मेरे पास अगर ट्वेंटी फाइव पैसे के वन के कॉइन्स हैं तो कितने रुपए बने? यस, देखो एक ट्वेंटी फाइव पैसा, टू ट्वेंटी फाइव पैसा, दैट मीन्स कि फिफ्टी पैसा, थ्री ट्वेंटी फाइव पैसा, दैट मीन्स सेवेंटी फाइव पैसा, ओके, एंड फोर ट्वेंटी फाइव पैसा के कॉइन हो गए, दैट मीन्स कितने हो गए, एक रुपया, one rupee. One rupee is equal to four twenty five पैसे कॉइन। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे, ये क्या है बेटा अपने पास में कॉइन्स है, ये क्या है हमारे पास में रुपीज है। रुपीज में अगर मैं कन्वर्ट करूँ तो मुझे कितने चाहिए, वन बाई फोर के रुपीज बन गए। Four coins are required to make one rupee. Same way ten पैसे के कितने कॉइन्स रिक्वायर्ड है, ten coins are required, that means कि कितना हो गया, two K divided by ten rupees. And here this is three K divided by five पैसे, फाइव पैसे, फाइव पैसे, दैट मीन्स कि twenty coins are required and this is equal to what, क्या कह रहा है टोटल थर्टी रुपीज है, क्या कह रहा है थर्टी रुपीज है। ओके, अब इसको आप सॉल्व करो। Yes, your LCM will be twenty, twenty से ही हो गया आपके पास में फाइव के प्लस फोर के प्लस थ्री के is equal to thirty into twenty. This point is clear. यहाँ पे हमने एलसीएम लिया बेटा ट्वेंटी, ये ट्वेंटी क्रॉस करके इधर चला गया। Okay, so the values will be what, five, three seven twelve K is equal to thirty into twenty. K की वैल्यू क्या आ गया आपके पास में, थर्टी बाई ट्वेंटी फाइव। यस, के की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास में, आ, एक सेकेंड, ये दिस विल बी फिफ्टी। के की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, फिफ्टी आ गई। देखो दोबारा से यही कैलकुलेशन बन रही है ना, यहाँ पे हमने लिखा इसको, ये हो जाएगा आपके पास सिक्स हंड्रेड बाई ट्वेल्व, बारह पाँच साठ, fifty. Okay, now we know the value of K. Now the question is what, how many five पैसे coins are there, and here we know that five पैसे कॉइन्स आर थ्री के। कितने हैं हमारे पास, थ्री के, तो फाइव पैसे कॉइन्स कितने आ जाएंगे, Three into fifty, this will be one fifty coins. So answer कितना आ गया आपके पास? One fifty coins will be the correct answer. हाँ जी, समझ आ रहा है सभी को? If you are getting the concept, if you are getting the question, in that case like the video, share with your friends. सभी ने अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना है। ओके, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें फिर। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में। Yes, question is there. Yes, two numbers are respectively 20% and 50% more than the third number. Here again percentage और ratio दोनों का कंसेप्ट है, दोनों का कंसेप्ट है। मैं बार बार कह रही हूँ ratio Percentage सभी ने अच्छे से कर लेना है, because ये जो दो कंसेप्ट्स हैं ये बाकी टॉपिक्स के अंदर भी यूज होते हैं, बाकी टॉपिक्स के अंदर भी यूज होते हैं दोनों कंसेप्ट्स। अब यहाँ पे हम कंसीडर कर लेते हैं कि हमारे पास में तीन नंबर है, दो नंबर तो ये हैं, let us say this is A and B and this is the third number C. अब यहाँ पे क्वेश्चन में उसने क्या कहा है, two numbers are respectively 20% and 50% more than the third number. तीसरे वाले से कितने हैं, 20 और 50% मोर है। Clear? The ratio of two numbers is equal to what? अब अगर हम बात करते हैं फर्स्ट नंबर की, let us say this is A, उसने क्या कहा है, थर्ड नंबर से 20% ज्यादा है, 20% ज्यादा है, है ना। That means कि जो सेकंड नंबर है हमारे, जो फर्स्ट नंबर है वो क्या है, 20% ज्यादा, 120% ऑफ सी, और you can say this is six by five of C. Clear? उसके बाद कह रहा है जो सेकंड नंबर है, let us say this is B, वो क्या कह रहा है, 50% ज्यादा है, that means कि this is 150% of C, that means this is three by two C. Now what is the question? दोनों की ratio क्या है, फर्स्ट और सेकंड की। Okay, ratio of two numbers A और बी की ratio यहाँ पे क्या है, first is six by five C and second is three by two C. जब भी हम ratio फाइंड आउट करते हैं उस केस में क्या करते हैं, कैंसिल आउट कर देते हैं, जो जो वैल्यूज कैंसिल आउट हो रही होती है। ठीक है, ये हो गया थ्री टू द सिक्स। अब यहाँ पे वैल्यू आ गई आपके पास two by five ratio one by two. Cross multiply करोगे वैल्यूज क्या हो जाएंगे आपके पास में, फोर ratio फाइव। क्या आ गया आपके पास, four ratio five. Just a minute, yes this is yes done.
अब इसी को आप और भी आराम इजीली कर सकते हो अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है। देखो अभी इसी क्वेश्चन को दूसरा मेथड से मैं आपको बताती हूँ। सिंपल देखो, हमारे पास में दो नंबर्स हैं, फर्स्ट एंड सेकंड। अब इसने क्या कहा है, जो फर्स्ट है वो 20% ज़्यादा है थर्ड से, सीधा हम इसको क्या लिखेंगे 120% ऑफ सी, और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे 150% ऑफ सी। डन, कैंसिल आउट कर दो, जीरो जीरो कैंसिल आउट हो गया, थ्री चौक फोर एंड थ्री से फाइव, आंसर क्या आ गया four ratio five. There is no need to write down all these things, this is only for your understanding. Okay, और अगर आपको डायरेक्टली परसेंटेज टू फ्रैक्शन लर्न है तो और भी इजी हो गया ये। इसको लिए क्या लिखोगे, 20% is equal to one by five, after increment this is six by five, है ना, इसको थ्री बाई फाइव टू लिख सकते हो। यस, नेक्स्ट है आपके पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है, The salaries of A, B, C are in ratio 1 ratio 2 ratio 3. There are three persons A, B, C and उनकी salaries की ratio यहाँ पे given है. The salaries of B and C together is 6000. By what percent is the salary of C more than the salary of A? जब भी हम बात करते हैं ratio की, ratio की, उस केस के अंदर बार बार कह रही हूँ, स्टार्टिंग मैंने भी मैंने आपको कहा क्या होता है, आपके पास रिलेटिव वैल्यूज गिवन होती है। Yes, relative values are given. तो यहाँ पे ए बी सी की उसने क्या कहा है, जो सैलरी है that is one ratio two ratio three. There are two methods. अगर यहाँ पे वो कहता है कि बताओ बी की सैलरी कितनी है या ए की सैलरी कितनी है, in that case you will use this statement. But the question is what, by what percent? Percent, that means again you want to find out a relative value. So there is no need to find out the actual value. This is redundant statement. You can directly answer. Let us say the value of this is k, this is 2k and this is 3k. Okay? अब उस केस के अंदर उसने क्या कहा है यहाँ पे आपको कि by what percent salary of C is more than A. C की सैलरी A से कितनी ज्यादा है, कितनी ज्यादा है यहाँ पे 2k, 3k minus k, this is 2k. कितना परसेंट ज्यादा है, कितना परसेंट ज्यादा है A से, that means कि divided by k into 100, so this will be 200%. So answer will be option B 200%. Clear? कोई माइनर सा डाउट किसी को? अगर कोई डाउट आता है comment in the comment section. Video अगर आपको अच्छी लगी then again comment in the comment section, like the video, share with your friends. हाँ, अगर आपके कोई सजेशंस हैं then they are most welcome, you can comment in the comment sections. Okay, comment section में कोई भी कमेंट आप कर सकते हो इससे रिगार्डिंग अगर आपका कोई सजेशन है।
यहाँ पे आपके अभिपीडिया के through, yes Abhipedia is our online portal of abhimanu IAS, जिसके थ्रू हम आप लोगों की प्रिपरेशन करवा रहे हैं CSAT के एग्जाम की, step by step गाइड कर रहे हैं आपको। जैसे जैसे आपको गाइड कर रहे हैं वैसे वैसे आप लोगों ने अपना टॉपिक्स प्रिपेयर करते हुए चलना है। ओके, सो आई होप अभी ratio and proportion सभी प्रिपेयर कर लेंगे, सभी ने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है ratio and proportion. And if you need the video lectures of ratio and proportion, okay, in that case there is the micro courses available, this is available, yes. यहाँ से आप इसके वीडियो लेक्चर्स चेक कर सकते हो टू चेक योर कंसेप्ट्स। अगर आपके कंसेप्ट्स में अगर आपको इश्यू लगता है, in that case there are 4 video lectures available. Now it's up to you, बल्कि मैं ये कहूँगी पहले वीडियो लेक्चर्स आप देखो, ठीक है, इनको स्किप कर दो, उसके बाद में आपको लगता है, क्योंकि हर एक वीडियो लेक्चर के साथ में हमने टेस्ट भी अटैच किया है, हर एक वीडियो लेक्चर के साथ में टेस्ट अटैच है, डन। अब उसके बाद में जब आपको लगता है कि हाँ अब मुझे प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन की जरूरत है, in that case go for this part, उसके बाद में आप प्रैक्टिस क्वेश्चंस ले लीजिए। देयर इज नो नीड कि हाँ हमने पूरे का पूरा कंप्लीट इकट्ठा लेना है। हाँ अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे दोनों चाहिए, इन दैट केस आप सभी ले लो, you can customize according to your requirement. This is only for your smart preparation, ना कि हम यहाँ पे कह रहे हैं कि हाँ आप लोग एक एक टॉपिक को परचेज करो। यहाँ पे कॉस्टिंग कोई हमने इतना ज़्यादा नहीं रख रखा है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको ये नहीं चाहिए, आप इसको रिमूव कर दो, देखो ये यहाँ पे कम हो गया है। आपको वेब नोट्स नहीं चाहिए, रिमूव कर दीजिए, no issue. Yes, you can take only the video lectures. Try करके देखिए, आप ट्राई करके देखिए, अगर आपको अच्छा लगता है in that case go for other topics also. Okay, so it was all for today. आज के वीडियो के अंदर हम इतना ही डिस्कस करेंगे। अगर आपको बाकी किसी टॉपिक की रिक्वायरमेंट है, all, uh, these two links are available in the description, आप वहां से जा सकते हो। यहाँ पे आपको बाकी के सभी टॉपिक्स अवेलेबल हो जाएंगे। ये देखिए, yes, here you can see all the topics are here. This is number system, LCM, HCF, okay, average, ratio and proportion, all the topics are here. जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उस पर्टिकुलर टॉपिक पे आप जा सकते हो। Done. So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। बने रहिए abhimanu IAS के साथ। Best of luck.